सो हेलो व्यूअर्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Official EduTechLearners पे, जहां पे हम आपको हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करवाते हैं। सो, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे चैनल ने पोस्ट कोड 939 के लिए एक कोर्स फिर से शुरू किया है और हम आपको यहाँ पे स्टार्टिंग से पूरे जो भी टॉपिक हैं वो करवा रहे हैं चैप्टर वाइज। सो चलिए आज हम आपके डिस्कस करेंगे इनपुट आउटपुट डिवाइस के क्वेश्चंस को, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो आपकी क्लास है उसका टाइमिंग हम थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं। आपकी जो क्लास है उसका टाइमिंग आपको, जैसे कि हम पहले Live/Premier के थ्रू आपको मॉक टेस्ट करवाते थे, उसी तरह से आपको अब यहाँ पे क्वेश्चन करवाए जाएंगे, ताकि आप एक ही टाइम पे क्वेश्चंस को पढ़ लें और आपको बाद में सिर्फ उन्हें रिवाइज या फिर एक बार सॉल्व करने की ही ज़रूरत पड़े। सो आपकी ये जो Live/Premier क्लास के थ्रू आपको क्वेश्चंस करवाए जाएंगे वो आपको डेली मॉर्निंग 6 AM आपको क्लास प्रोवाइड करवाई जाएगी, जैसे कि आपने पहले भी Live/Premier class mock test के टाइम पे अटेंड की थी। सो आप रेडी रहें सुबह 6 बजे। सो चलिए आज के क्वेश्चंस को शुरू करते हैं। लास्ट टाइम हमने क्वेश्चन किए थे 35, अब करेंगे हम क्वेश्चन नंबर 36। और क्वेश्चन शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 36। तो 36 बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। Which of the following groups consist of only input device. So बोला गया है कि कौन से ऑप्शन में सिर्फ और सिर्फ इनपुट डिवाइस है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर आ जाता है option number D, mouse, keyboard और स्कैनर। सो अभी जैसे कि आपको पता है बेसिक बेसिक क्वेश्चंस ही चले हुए हैं, लेकिन धीरे धीरे आपका लेवल अप कर दिया जाएगा। आपको इस बार पूरे बिल्कुल बेसिक से ए टू जेड करवाया जाएगा। एडवांस लेवल के कोडिंग, प्रोग्रामिंग, जो भी आपके H T M L, C plus plus, my S Q L के क्वेश्चन हैं वो भी आपको करवाए जाएंगे। सो इन सभी को साथ साथ पढ़ते रहें और डेली 6 AM आपको क्लास मिल जाएगी, तो आप तब रिवाइज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है क्वेश्चन नंबर 37। 37 है आपके पास सी डी स्टैंड फॉर। तो ये सबसे ईजी क्वेश्चन है। सी डी की फुल फॉर्म क्या होती है? Compact disc. Option number A आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 38, data going into the computer is called. बोला गया है कि जो डेटा कंप्यूटर में जाता है उसे क्या बोला जाता है, तो वो आपका राइट आंसर आ जाता है इनपुट। नेक्स्ट है question, question number 39, a DVD is a DVD क्या है? एक डीवीडी आपकी है optical disc storage. Option number B आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 40। 40 में बोला गया है keyboard and are the example of input device. बोला गया है कि कीबोर्ड और दूसरा हमें ऑप्शंस में बताना है कि कौन सा इनपुट डिवाइस है, तो वो आपका जाता है माउस। ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 41, keyboard is used. बोला गया है कि कीबोर्ड को किस लिए यूज़ किया जाता है, तो कीबोर्ड आपका आ जाता है for input text and number and send command to the computer, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा।
ये जो भी आपके पीडीएफ है मैंने आपको पहले भी बताया है, अगर आपने क्लास वन नहीं देखी है तो आप क्लास वन को पहले ज़रूर देखें, क्योंकि वो आपकी इस पूरे कोर्स की joa IT nine three nine post code के लिए पूरे कोर्स की क्लास वन है और ये आपकी क्लास टू है। सो, आपको मैंने बताया है कि जो भी आपके पीडीएफ हैं, स्टडी मटेरियल है, वो आपको टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप पे प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे। सो, आप उन्हें डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से ज्वाइन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी टू। फोर्टी टू में दिया गया है all of the following are example of input device except a. So इसमें बेसिकली यही बोला गया है कि इनमें से कौन सा आउटपुट डिवाइस है, तो आपका आ जाता है option number D printer. Next है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री। लेकिन फोर्टी थ्री करने से पहले मैं आपसे सजेशन चाहूँगा कि अगर आपका कोई और सजेशन है, जैसे कि मैंने ग्रुप में भी पोल वगैरह डाला था कि आपको मतलब टॉपिक वाइज चाहिए क्वेश्चंस या फिर आपको जैसे पहले Live Mock Test करवाए जाते थे उसी तरीके से करवाया जाए, तो आप वो कमेंट में भी बता सकते हैं, वरना आप हमें डायरेक्ट व्हाट्सएप पे भी मैसेज कर सकते हैं। नेक्स्ट है question, question number forty three. Most of the commonly available personal computer या फिर laptop have a keyboard popularly known as. So बोला गया है कि जो मोस्ट कॉमन लैपटॉप या फिर कंप्यूटर के कीबोर्ड होते हैं उन्हें किस नाम से जाना जाता है, तो ये बहुत ईजी क्वेश्चन है, option number A K W E R T Y. Next question है question number forty four, how many keys were in keyboard used in early days. So बोला गया है कि पहले के दिनों में कीबोर्ड में कितनी कीज़ होती थी, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर आ जाता है option number B eighty three. Next है क्वेश्चन फोर्टी फाइव। अभी आपके बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन चले हैं, जैसा कि आपने joa IT आठ सौ सत्रह, नाइन हंड्रेड थ्री या आपने पोस्ट कोड के पेपर्स दिए होंगे तो उनमें आपके ज़्यादातर बेसिक्स या फिर आपके जो कोडिंग से रिलेटेड माई एस क्यू एल, एक्सेल, इनसे क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं और आपके जो एप्लीकेशन बेस यानी कि जो आपकी डेली लाइफ में इस्तेमाल होते हैं वो चीज़ें आपसे ज़्यादा पूछी जाती हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty five, the number of function key in a keyboard is. ये तो सबसे ईजी क्वेश्चन है कि एक कीबोर्ड में कितनी फंक्शन की होती है, तो वो आपकी आ जाती है ट्वेल्व, एफ वन से लेके आपकी एफ ट्वेल्व तक वो उनको आपकी फंक्शन की बोला जाता है। और यहाँ से एक क्वेश्चन और बन जाता है कि जो आपकी कैप्स लॉक की होती है, नम लॉक की होती है, उन्हें क्या बोला जाता है, उन्हें बोला जाता है आपकी टॉगल की। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty six, to make the number pad act as a directional arrow we press blank key. So यहाँ पे आपका राइट आंसर आ जाता है ए, नम लॉक। यानी कि इसमें बोला गया है जैसे कि आपने नम पैड देखा होगा, वहाँ पे आपका जब नम लॉक प्रेस करते हैं तो आपकी जो डायरेक्शनल की है वो नंबर पैड की तरह एक्ट करती हैं, और अगर आप फिर से नम लॉक को प्रेस करें तो वो आपकी नंबर पैड की जगह एरो की की तरह भी इस्तेमाल हो कर सकते हैं हम उन्हें। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number forty seven, control shift and alt are called blank keys. तो इन्हें आपका बोला जाता है मॉडिफायर कीज। नेक्स्ट है question number forty eight, the key that must be press each time a new command और इंफॉर्मेशन इज एंटर्ड। सो यहाँ पे आपका राइट आंसर आ जाता है ऑप्शन नंबर बी एंटर, या फिर रिटर्न भी उसे बोला जाता है। सो इनमें समझाने वाला ऐसा कुछ भी नहीं है, अभी आपके बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन चले हुए हैं, लेकिन हम आपके लिए जल्दी से जल्दी Live Mock Test प्रोवाइड करवाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं।
बस जल्दी से जल्दी आपकी जो बेसिक क्वेश्चंस की क्लास है वो फिनिश हो जाएं, उसके बाद आपको Daily Live Mock Test provide करवाए जाएंगे, जैसा कि आपको पहले भी प्रोवाइड करवाए गए थे। आप चैनल पे पुरानी वीडियोस को भी देख सकते हैं, क्योंकि जो आपके कंप्यूटर के क्वेश्चन हैं वो तो सेम ही रहेंगे, बस आपका लेवल थोड़ा अप या डाउन हो सकता है। सो क्वेश्चन नंबर आ जाता है 49, a button that makes character either upper और lower case and numbers to symbols. So आपका राइट आंसर आ जाता है option number B, shift key. Shift से आपका क्या होता है कि जैसे आपको एट द रेट लिखना है तो आप शिफ्ट की दबा के 2 पे प्रेस करते हैं तो वो आपका एट द रेट लिख सकते हैं और आपका लोअर केस को अपर केस में भी कन्वर्ट कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50, have the cursor one space to the right और put space in between words. So यहाँ पे आपका राइट आंसर आ जाता है स्पेस बार, क्योंकि स्पेस बार से ही आप वर्ड्स के बीच में स्पेस देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51, use this when you want to make all letters capital without having to use the shift key. So इसको आधा पढ़ के ही यहाँ पे हमें राइट आंसर पता लग जाता है option number C, caps lock key. Next question है क्वेश्चन नंबर 52, a key that will erase information from the computer's memory and character on the screen. So यहाँ पे आपका राइट आंसर आ जाता है option number B, delete key. देख लेते हैं next question, question number 53। सो जैसा कि आपने पोस्ट कोड 817 के लिए जिस किसी ने भी फॉर्म भरा था तो उसके रिलेटेड हमने वीडियो बनाई है कि आपकी जो भी कोर्ट केस के बाद क्या कट ऑफ रहने वाली है, आपकी पोस्ट 1800 ही रहेंगी या फिर कम होंगी। सो उससे रिलेटेड वीडियो है तो उसका लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा, आप उसे ज़रूर देखें। Question number 53, US standard keyboard follows. So बोला गया है कि जो यूएस स्टैंडर्ड कीबोर्ड है वो कौन सा ऑप्शन को फॉलो करता है। सो वो आपका फॉलो करता है Q W E R T Y model को। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54, the Q W E R T keyboard is the most popular keyboard. So आपका ये फर्स्ट वाला ही राइट हो जाएगा, क्योंकि सेकंड वाला आपका रॉन्ग है, इज द फास्टेस्ट कीबोर्ड, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए ही राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55, you can use the tab key to. So यहाँ पे बोला गया है कि टैब की को किस लिए यूज़ किया जाता है। तो आपकी टैब की को move a cursor across the screen के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है और आपका टैब की को इंटेंड पैराग्राफ के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56, what do we call the keys that change the meaning of what you type. So यहाँ पे आपका राइट आंसर आ जाता है option number B, modifier keys, यानी कि जो आपके बटन प्रेस की है उसे मॉडिफाई कर देती हैं। नेक्स्ट है question, question number 57, the blank key and the blank key can be use to sorry use in combination with other keys to perform shortcut and special task. So यहाँ पे आपका राइट आंसर आ जाता है कंट्रोल एल्ट। जैसे कि आपने कभी control alt F four, control alt delete का इस्तेमाल किया होगा। सो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 58, why is the caps lock key refer to as a toggle key. So जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि जो आपकी कैप्स लॉक की है वो एक टॉगल की होती है और इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका राइट आंसर आ जाएगा option number A, because the function goes back and forth every time it is pressed. Next question है क्वेश्चन नंबर 59, when a key is pressed a keyboard interact with. So बोला गया जब की प्रेस होती है तो कीबोर्ड किसके साथ इंटरेक्ट करता है, तो कीबोर्ड आपका इंटरेक्ट करता है कीबोर्ड कंट्रोलर के साथ और कीबोर्ड बफर के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 60, सो क्वेश्चन नंबर 60 में बोला गया है A blank is used for providing the input to a computer by moving the device to point to a location on a computer monitor. So यहाँ पे आपका राइट आंसर आ जाता है अ पॉइंटिंग डिवाइस, यानी कि एक पॉइंटिंग डिवाइस से ही आप कंप्यूटर में मतलब जो भी आपका कर्सर है उसे मॉनिटर पे मूव वगैरह कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपके 30 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं और आपकी जो नेक्स्ट क्लास है वो आपकी नेक्स्ट डे 6 AM आपको Live/Premier के थ्रू प्रोवाइड करवा दी जाएगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए थैंक यू।